आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
The most abundant structural polysaccharide is cellulose and the second largest structural polysaccharide is. पूछा गया है कि सबसे लार्जेस्ट जो स्ट्रक्चरल polysaccharide होता है वो होता है cellulose, और जो सेकेंड लार्जेस्ट स्ट्रक्चरल polysaccharide होता है वो क्या होता है। तो बेसिकली जो सबसे ज्यादा पाए जाते हैं वो हम लोग काइटिन के नाम से जानते हैं, क्योंकि काइटिन जो है ये बेसिकली इंसेक्ट्स के एक्सोस्केलेटन में पाए जाते हैं और इंसेक्ट्स के एक्सोस्केलेटन में पाए जाने की वजह से इनका जो नंबर होता है वो बहुत ही ज्यादा हाई होता है। और इनके बारे में अगर बात करें तो ये ऐसे polysaccharide होते हैं जहाँ पे लीनियर ब्रांच जो है वो पाया जाता है। किस चीज के लीनियर ब्रांच? तो, अ, सॉरी लीनियर अनब्रांच स्ट्रक्चर पाया जाता है जो कि होमोपॉलीमर का होता है। और यहाँ पे जो होमोपॉलीमर पाए जाते हैं वो हो जाते हैं बी वन फोर एसिटाइल ग्लूकोजामीन। और ये जो बी वन फोर एसिटाइल ग्लूकोजामीन होता है, इसी से क्या होता है कि पूरा जो यहाँ पे काइटिन है वो बना हुआ दिखाई देता है। और साथ ही क्या होता है कि काइटिन में जो चीज पाया जाता है वो होता है यहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट, और कैल्शियम कार्बोनेट इनका वाइट स्ट्रक्चर जो है वो प्रोवाइड करता है। और साथ ही अगर नंबर में बोला जाए तो ये आर्थ्रोपोड के एक्सोस्केलेटन यानी इंसेक्ट्स के एक्सोस्केलेटन में पाए जाने की वजह से इनका जो प्रोडक्शन होता है वो होता है नियरली, नियरली टेन गीगा टन्स का। तो आप समझ ही सकते हो कि ये कितना ज्यादा है। तो इसी हिसाब से हम लोग यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन काइटिन को ही टिक करेंगे जो कि बिल्कुल करेक्ट है। बाकी अगर देखा जाए तो मैनन जो है और ग्लाइकोजन जो है ये दोनों ही, अ, अ, नहीं तो अगर कहें तो मैनन जो है ये प्लांट सेल्स में पाए जाते हैं जो कि ज़्यादा अमाउंट में नहीं रहते हैं। ग्लाइकोजन जो है ये ह्यूमन बॉडी में पाए जाते हैं और यहीं से क्या होता है कि ग्लूकोज जो है वो बन के सामने आता है। और हायालुरोनिक एसिड जो है ये पाया जाता है इन द स्पर्म्स, और इसका भी इन द नेचर बहुत ही कम सीक्वेंस या फिर हम लोग कह सकते हैं कि स्ट्रक्चरल polysaccharide हो सकते हैं। तो इसी हिसाब से फर्स्ट ऑप्शन ही यहाँ पे हम लोग टिक करेंगे जो कि करेक्ट है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।